Hey guys, welcome to my channel Teach to Learn. तो चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं class 8th का NCERT science का न्यू चैप्टर, चैप्टर नंबर 10 sound. तो इससे पहले हमने 9 Chapters कंप्लीट कर लिए हैं इस सीरीज़ में। अगर आपने अभी तक 9 Chapters की वीडियोस नहीं देखी हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप उन्हें देख सकते हैं। तो चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं अपना न्यू चैप्टर। तो देखिए, अब ये जो sound है, सबसे पहले हम ये समझते हैं कि आखिर ये होता क्या है। तो जैसे देखिए, जब आपके स्कूल में आपका पीरियड ओवर हो जाता है, लेक्चर ओवर हो जाता है और उसके बाद दूसरे टीचर आते हैं आपकी क्लास में, तो आपको पता कैसे चलता है कि जो आपका पीरियड है वो ओवर हो गया है? तो यस, बताइए, आपको पता ना, बेल बजती है और बेल से हमें पता चल जाता है कि ठीक है, अब हमारा ये पीरियड ओवर हो गया है, अब नेक्स्ट पीरियड की बारी है। और साथ ही साथ अब यहाँ पे बोला है कि अब जैसे आपके घरों में कोई आया है तो आपके दरवाजे पे कोई नॉक करता है या फिर डोर बेल होता है तो वो बजाता है, तो वो भी हमें कैसे पता चलता है? sound से, मतलब उसकी हमें आवाज़ आती है कि ठीक है डोर बेल बज रही है या फिर कोई हमारा दरवाज़ा खटखटा रहा है, ठीक है। तो उससे वो भी हमें कैसे पता चला? हमें उसकी आवाज़ आई, उसकी sound आई, तभी हमें पता चला कोई है। और, और आपको देखो sound हमारे और कहाँ कहाँ होता है। जैसे कि देखिए, आप कहीं खड़े हैं और आपके पीछे से कोई आ रहा है, तो आपको कई बारी पीछे देखे बिना भी पता चल जाता है ना कि कोई पीछे से आ रहा है। कैसे? क्योंकि उसके जो फुट स्टेप्स होते हैं आपको उसकी आवाज़ आ जाती है, वो, वो आपको सुनाई दे जाता है, तो उससे आपको समझ में आ जाता है कि कोई आपके पास आ रहा है, ठीक है। और साथ ही साथ जब भी आपने ये वाली गेम खेली होगी हाइड एंड सीक वाली, तो उसमें क्या होता है, एक पर्सन की आंखों पे पट्टी बंधी होती है और वो दूसरे प्लेयर्स को कैच करता है, तो वो उसे भी कैसे पता चलता है कि उसके बाकी के फ्रेंड्स कहाँ हैं? वो क्या करता है, उसको भी आवाज़ ही सुनाई देती है कि इधर से कोई है, इधर से आवाज़ आ रही है तो वो पर्सन इधर हो सकता है, इधर से आवाज़ आ रही है तो कोई पर्सन उधर हो सकता है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं, इन सब में किसका रोल आ रहा है? sound का। कि अगर हमें sound सुनाई ही ना दे तो फिर ना तो हमें पता चलेगा कि कोई हमारे पीछे है, ना हमें पता चलेगा कि जब गेम खेलेंगे तो हमें ना तो कुछ सुनाई देगा, ना ही हमें यहाँ पे स्कूल की बेल का पता चलेगा, डोर बेल का पता चलेगा। तो इन सब में हमने क्या देखा, इन सब के बारे में हमें तभी पता चल रहा है जब हमें sound सुनाई दे रहा है, मतलब कि जब हमें आवाज़ आ रही है। Next, sound plays an important role in our lives. अब ये तो हमने देख लिया कि जो sound है हमारी ज़िंदगी में कितना इम्पोर्टेंट रोल पता कर रहा है। sound नहीं होगा तो ये, ये तो ये जो इन्होंने और दी हैं और इसके अलावा और भी बहुत सारी एक्टिविटीज़, जैसे कि हम मूवीज़ देखते हैं तो मूवीज़ में अगर sound ही ना हो तो क्या हम बस उसे ऐसे देखते ही रह जाएंगे? तब तो हमें ना तो कुछ सुनाई देगा ना हमें कुछ समझ आएगा, फिर तो बस यही है कि फ़ोटो चल रही हैं और उन्हें हम बस देखते जा रहे हैं। तो वही है, इसी तरह की और भी कई एग्जाम्पल्स हैं जिससे हमें पता चलता है कि जो sound है वो हमारी लाइफ में, हमारे जीवन के लिए कितना इम्पॉर्टेंट है। ये हमें कम्युनिकेट, एक दूसरे से कम्युनिकेट करने में हेल्प करता है। जैसे कि अगर हम देखें हमारे सराउंडिंग्स में हम कितनी सारी आवाज़ें सुनते हैं, चाहे वो बर्ड्स की हो जाएं, चाहे व्हीकल्स की हो जाएं, या फिर, अ, मतलब जितनी भी सराउंडिंग्स में हमें आवाज़ें आ रही हैं वो सब भी क्या हैं, हमें आवाज़ आ रही हैं, सुनाई दे रही हैं, तभी तो वो मतलब आवाज़ है, तभी तो वो हमें सुनाई दे रही हैं हमारे सराउंडिंग्स में। Make a list of surrounding you hear. अब यहाँ पे इन्होंने क्या बोला, आप एक एक्टिविटी करिए कि आपके सराउंडिंग में आपको जो जो भी आवाज़ें सुनाई दे रही हैं आप उसकी लिस्ट बनाइए। जैसे कि आपके सराउंडिंग में सबसे पहले बर्ड्स हैं तो बर्ड्स की आवाज़ें आ जाएंगी, व्हीकल्स हैं तो व्हीकल्स की आवाज़ें आ जाएंगी, और किसकी किसकी से आवाज़ें शामिल हो सकती हैं, मतलब ह्यूमंस की आवाज़ें शामिल हो सकती हैं क्योंकि वो तो आसपास हैं ही, ठीक है। उसी तरह और भी आपके आसपास और भी जो भी चीज़ें हों आप उनका क्या करिए, एक लिस्ट बनाइए। In the music, music room of your school, अगर आपके स्कूल में म्यूज़िक रूम है या तो फिर आप देखेंगे उसमें क्या होता है कि you hear the sounds produced by musical instruments. अब जब म्यूज़िक रूम है तो उसमें क्या रखे जाते होंगे, म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स ही तो रखे जाते होंगे। तो वहाँ पे अगर म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स रखे हुए हैं तो उन म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स की ही आवाज़ें आएंगी। वही यहाँ पे इन्होंने बोला है कि म्यूज़िक रूम में जो आपको sound सुनाई देगा वो म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स का सुनाई देगा, जैसे कि flute हो गया, tabla हो गया, हारमोनियम हो गया, जो कि यहाँ पे इन्होंने इस फिगर में दिखाया हुआ है। ये क्या है, flute है, हारमोनियम है, tabla है, सितार है, म्यूज़िकल रूम में सब रखे जाते हैं तो हमें वहाँ पे इन्हीं सारे म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स की आवाज़ें सुनाई देंगी। तो बेसिकली ये सब तो ये बात हो गई कि sound, आखिर sound है क्या, जो भी हम अपने आसपास जो भी सारी चीज़ें हमें सुनाई दे रही हैं, एक दूसरे से कम्युनिकेट कर रहे हैं, ये जितनी भी सारी जितनी भी एक्टिविटीज़ हमने यहाँ पे डिस्कस करी, ये सब आखिर है क्या, sound. तो अब इस चैप्टर में हम बेसिकली डील किस चीज़ से करेंगे, इस चैप्टर में हम ये पढ़ेंगे कि कैसे ये जो तरह तरह के साउंड्स हैं ये कैसे प्रोड्यूस होते हैं। क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि ठीक है इसमें अगर सेम तरह प्रोड्यूस होते तो जो यहाँ पे इन सभी की आवाज़ है थोड़ी डिफरेंट डिफरेंट है क्यों, मतलब कि कोई तो अलग मतलब होगा ना कि ये प्रोड्यूस कैसे हो रहा है, जो sound है वो प्रोड्यूस कैसे हो रहा है, क्योंकि अलग-अलग इंसान की भी तो आवाज़ें अलग होती है ना। तो वही यहाँ पे हम इन सब के बारे में अच्छे से डील करेंगे। How does it travel from one place to another. अब जैसे कि आवाज़, जो बेल होती है यहाँ बज रही होती है, पर वो तो अलग अलग जो सारे स्कूल के रूम्स होते हैं सभी में सुनाई देती है। तो मतलब कि sound ने भी क्या किया, ट्रैवल किया। तो इन सब के बारे में भी पढ़ेंगे कि कैसे जो sound है एक प्लेस से दूसरी प्लेस तक ट्रैवल करता है और कैसे ट्रैवल तो किया तो किया और कैसे ये फिर हमें सुनाई देता है। हम बोल रहे हैं, बात कर रहे हैं, यहाँ पे एक पर्सन ने बात करी, ये sound ट्रैवल करके दूसरे पर्सन के कानों तक पड़ा, ठीक है। सबसे पहले देखेंगे प्रोड्यूस कैसे हुआ, कैसे इसने बोला, फिर कैसे इसने ट्रैवल किया और नेक्स्ट देखेंगे कि कैसे ये दूसरे पर्सन को सुनाई देता है। हाँ, why are some sounds are loud, वही यहाँ पे दिया हुआ है कि कैसे कुछ साउंड्स जो होते हैं दूसरे sound से लाउडर होते हैं, मतलब थोड़े उनकी वॉल्यूम ज़्यादा होती है, कहीं उनकी कम होती है। तो बेसिकली इस पूरे चैप्टर्स में ये जो सारे क्वेश्चंस यहाँ पे दिए हुए हैं इन्हीं सभी को हम अच्छे से स्टडी करेंगे। तो ये है आज के आज इस चैप्टर की इंट्रोडक्शन। नेक्स्ट वीडियो से हम स्टार्ट करेंगे इसका जो फर्स्ट टॉपिक है उससे कि जो sound है कैसे प्रोड्यूस हो रहा है by vibrating body. I hope आज की वीडियो में जो हमने इसकी इंट्रोडक्शन करी है वो आपको अच्छे से समझ आ गई हो कि sound का हमारे जीवन में रोल क्या है और कैसे कैसे जो इसके डिफरेंट क्वेश्चंस हैं उनको हम इस पूरे चैप्टर में डील करेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.